इंडियन फिल्म इंडास्ट्री के फेमस फिल्मेकर करन जोहर एक बार फिर अपने क्रिप्टिक पोस्ट को लेकर सोशल मीडिया पर छागए है करन जोहर की लेटेस क्रिप्टिक पोस्ट ने नेटिसंस का ध्यान अपनी तरफ खीच लिया है क्योंकि इस बार फिल्मेकर ने किसे पर नाराजगी नहीं जाहिर की है बलकि अपने दुख को बया किया है करन जौर ने क्रिप्टिक पोस्ट में दिल की बात बया करते हुए कहा कि कैसे उनका एक शो में मजाक उड़ा गया है वो भी उनकी अपनी इंडस्ट्री की लोगो द्वारा जिसके बार नाराज नहीं बलकि दुखी फील कर रहे है करन जौर ने हाली में इंस्ट्राग्राम के स्टोरी सेक्शन में क्रिप्टिक पोस्ट शेयर किया जहां फिल्मेकर ने लिखा मैं अपनी मां के साथ बैट का टेलिविजन देख रहा था मैंने एक रियालिटी कॉमिडी शो का प्रोमो देखा एक कॉमिक आटस्ट मेरी बहुत बुरी मिमिक्री कर रहा है मैं ऐसा ट्रोल का उमीद नहीं कर सकता हूँ या फिर उन लोगों से जो अपना चहरा चुपा कर नाम चुपा कर कुछ भी कहते हैं लेकिन जब लोग अपनी ही इंडस्ट्री से हैं आपका मजाक उडाते हैं वो भी ऐसे इंसान का जो लगबख 25 सालों से जादा से इंडस्ट्री का हिस्सा है आपका इस तरह से करना दिखाता है कि आप कैसे वक्त में जी रहे हैं अब मुझे यह गुस्सा नहीं दिलाता है बलकि मुझे दुख देता है